आज का ये वीडियो गूगल शीट का है और गूगल शीट में सेल एड्रेस जो यूनिकली आइडेंटिफाई करता है किसी भी सेल को उसके बारे में बात करने वाले हैं तो चलिया ये देखते हैं कि ये uniquely identify कैसे करेंगे और कैसे यहां पर sell addresses के बारे में हम जानेंगे तो Google Sheet को open कर लिया है हमने आप जैसा कि जानते हैं इसको offline और online दोनों तरके से use किया जा सकता है फिलहल मैं online use कर रहा हूँ और ये data जो है हमारे database में यानि की email में save भी हो जाता है तो अभी क्या करना है हमें अभी यहां पर देख सकते हैं name of product, price, unit और total दिया हुए और फिर यहां tax amount उसके basis पर calculate किया गया है कहने का यह मतलब है कि यहां पर product का नाम है और यहां पर उसकी price दी गई है अब जाया तो यहां पर इसको selection में ले करके और यहां से format में जा करके और फिर यहां से number पर आजाए और फिर नीचे आपको Indian rupees मिलेगा तो आप rupees का symbol भी लगा सकते हैं यह देखिए rupees का sign यहां पर जाएगा इस तरीके से ठीक है तो अभी हमें क्या करना है यह समझना है कि यहां पर देखिए यहां पर हमने formula लगाया है इस formula को मैं पहले हटा देता हूँ यहां से यह जो formula हमने यूज के इसको हटा दिया is equal to क्या ठीक है अब हमको क्या करना है यह price को unit से multiply करना है ठीक है price को unit से multiply करना यहां पर किया भी है हमने देख सकते हैं आप price को unit से multiply किया है और multiply करने के बाद यानि कि इसका cell address आप देख सकते हैं यानि कि यह जो B column दिख रहा है और यह 2 row दिख रहा है तो इन दोनों को मिला करके एक cell बनीगी ठीक है और यहां पर 120 जो है B2 cell में रखा हु तो इसके बद enter जैसे ही price करेंगे तो यहां पर 488 आजाएगा और यहां पर cursor को रखेंगे और double click करेंगे तो आपको सारे answers मिल जाएंगे यह मिल गए सारे answers इसी तरीके से हमें tax calculate करना है ठीक है तो अभी tax calculate करने के लिए is equal to लगाया और यहां से total को selection मिलेंगे ठीक है और इ इसको selection में लीजे और interface कर दीजे तो यहां देख सकते हैं कि 4.60% के इसाब से 480 रुपए पर tax calculate होगा लेकिन जब इसको आप नीचे ड्रैग करेंगे तो यह 00 आ जाएगा कारण क्या है इसके पीछे कि जैसा ही हम नीचे के तरफ जाते है तो cell address हमारा change हो जाता है ठीक है और यह जो 4 है वो row है तो g4 में हमारा tax रखा हुआ है ठीक है अब जैसे ही हम इसको नीचे के तरफ लेके जाते हैं अभी यहां पर देख सकते है अब टू करके मैं दिखाता हूँ आपको यहां पर d2 into g4 दिया हुआ है ठीक है तो d2 के बाद d3 तो होना चाहिए नीचे ड्र रखा नहीं हुआ है तो कुछ नहीं का मतलब 0 हो जाएगा और 0 से किसी भी संक्या को multiply करते हैं तो वहां पर 0 आ जाता है तो इसलिए इसकी वज़ा से हमारा जो answer है वो काफी affected हो जाता है और हम calculate करने का काम ठीक से नहीं कर पाएंगे चाहिए वो Excel की बात करें चाहिए वो Google She identify करता है यहां पर देख सकते हैं जिस का address है D2 है यहां पर Tall पर देख सकते हैं यहां पर देख सकते है यहां हम ने लिया रखा हो है यहाँ ठीक ॥ा यहां पर अलग color मैं provide कर देता हूँ ताकि देखवाने में ज्यादा सुविधा हो आपको और यहां से text का color बदल देता हूँ यह color अपने बदल दिया तो यहां पर देख सकते हैं 4.60% यहां पर दिया हुआ है ठीक है अब यह जो 4.60% है जैसे हम इसको drag करेंगे नीचे की तरफ इस तरह से drag करते हूँ नीचे आएंगे तो यह देखिए यहां पर तो अभी बात समझ में आ रही है कि D2 into G4 है ठीक है जैसे हम नीचे जाएंगे तो D3 into G5 हो जाएगा यह क्योंकि भाई यह बतलेगा तो यह वाला भी तो बतलेगा नीचे ड्रैक यह भी तो हो जाएगा मतलब जैसे हम इसको drag करेंगे नीचे देखिए यह drag कर रहा हूँ तो इसका भी cell address चेंज हो जाएगा यहां से यह चेंज हो क्या नहीं चाहते है रो चेंज ना हो या कॉलम ना चेंज हो देखिए यहां पर है तो यह देखिए ध्यान दीजिए यह है G4 यानि G4 का मतलब यह हो गया कि G तो चेंज नहीं हो रहा है यानि कॉलम तो चेंज नहीं हो रहा है सिर्फ रो ही चेंज हो रहा है तो र के साथ आपको 4 number बटन प्रेस करना है अलफाबेटिक बटन और एंटरफेस करना है तो यह एंटरफेस हो जाएगा और एंटरफेस कर देंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर वो रिजल्ट आ चुका है लेकिन अब हम इसको ड्रैक करेंगे तब तो हमें मतलब समझ मैं आएगा तो यह देखिए मैंने इसको ड्रैक किया और सारे ही रिजल्ट आपके सामने आ गए हैं यानि कि हमने fix कर दिया fix कैसे करेंगे dollar लगा करके करेंगे और यहाँ पर जो हमने fix किया है तो देखिए row और column को मिलाने से spread sheet बनती है एक cell बनता है तो यह देखिए intersection of row and columns जहां पर होते हैं तो वहाँ से एक cell बनता है तो अभी यहाँ पर row और column में से किसको हमने fix किया सिर्फ row को fix किया है column को fix नहीं किया है तो इस तरह के जो fixation वाली बात है इसको हम बोलते है mixed cell address अगर कुछ भी fix नहीं है तो by default नीचे की तरफ drag करेंगे तो row column row जो है change हो जाएगा ठीक है column ने change होगा बलकि row जो है change हो जाएगा इसके बात बात कर लेते हैं ठीक है एक तो relative हो गया दूसरा हो गया mixed अब तीसरे की बात कर लेते हैं तो तीसरा हो जाएगा आपका absolute तो अगर आप इसको भी fix कर देते हैं यानि इसके भी ठीक पहले dollar लगा देते हैं तो ये बन जाता absolute cell address ठीक है इसे हम absolute cell address कहेंगे यानि कि row और column दोनों ही fix हो जाते है इसे हम absolute cell address कहेंगे तो ये google sheet में भी होता है excel में भी होता है एक्सल में हमने आपको पताया था गूगल सीट में भी पता दिया और इससे confusion काफी हद तक clear हो जाएगी और बड़े बड़े जो software आप बनाते हैं तो उसमें काफी help मिलेगी आपको ठीक है तो उम्मीद करता हूँ कि बात समझ में आ गई होगी अगर वीडियो पसंद लाएं तो उसे share करें Thank you for watching this video